Hello student, welcome once again. बच्चों इस वीडियो में हम लोग 13.1 का फर्स्ट वाला क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। और अगर आपने इस चैप्टर का मैंने जो इंट्रो वीडियो बनाया है वो अगर आपने नहीं देखा तो जरूर देख लेना। उस वीडियो का लिंक भी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा और इस एक्सरसाइज में मैं जो आगे की वीडियोस बनाऊंगा ना उनका लिंक भी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। केवल आपको All Videos of Chapter 13 पे जाकर के क्लिक करना है। तो चलिए देखो, पहला जो क्वेश्चन है उसमें हमसे क्या बोला जा रहा है कि following are the car parking charges near a railway station up to, यानी कि देखो ये क्या है कि कार पार्किंग का चार्ज है। रेलवे स्टेशन में आप जाओगे तो कार खड़ा करोगे ना तो वहाँ पर आपसे चार्जेस लिए जाते हैं। जैसे कि अगर आप 4 आवर के लिए कार अपना वहाँ पर खड़ा करते हो तो आपको क्या करना पड़ेगा, 60 रुपी का चार्ज पे करना पड़ेगा। उसी तरीके से अगर आप 8 आवर कार को वहाँ पर पार्क करते हो तो आपको 100 रुपी देना पड़ेगा। 12 आवर अगर आप पार्क करते हो तो 140 रुपी देना पड़ेगा। 24 आवर यानी पूरे के पूरे अगर एक दिन आप वहाँ पर कार को पार्क कर देते हो तो आपको 180 रुपी देना पड़ेगा। ठीक, तो हमसे बोला क्या जा रहा है इसमें आगे कि check if the parking charges are in direct proportion to the parking time, यानी कि आपको क्या चेक करना है कि जो चार्जेस हैं क्या वो हमारे पास पार्किंग टाइम के अगर हम कॉन्टेक्स्ट में देखें तो क्या ये Direct प्रोपोर्शन में है या नहीं है। यही अपने को यहाँ पर सिंपल बताना है, ज़्यादा लंबा नहीं है। ये नहीं कि Direct है इनवर्स है, कुछ नहीं, सिंपल बस आपको ये चेक करना है कि ये जो हमारे पास चार्जेस दिए हुए हैं अगर अपने को ये देखा जाए कि टाइम के अकॉर्डिंग ये हमारा आपस में Direct है या नहीं है, बस इतना ही आपको बताना है। तो इसको कैसे चेक किया जाए कि कोई भी क्वेश्चन जो है हमारा Direct प्रोपोर्शन में है या नहीं है, इसको हम कैसे पता लगा सकते हैं। तो सिंपल सा एकदम तरीका है, आप उसको क्या करो, डिवाइड कर दो, उसका फ्रैक्शन फाइंड करो, उसका रेशियो फाइंड करो। अगर रेशियो सभी का सेम निकल जाए तो समझ जाना कि वो Direct प्रोपोर्शन में है, अगर रेशियो अलग अलग निकल जाए तो फिर वो Direct नहीं होगा। आइए हम लोग कॉपी में चेक करते हैं इसे सॉल्व करके। तो देखो सबसे पहले तो आप इस तरीके से लिख लो कि जो नंबर ऑफ आवर्स है वो अपने को कितने कितने दिए गए हैं। जैसे 4 आवर दिया हुआ है, 8 आवर, 12 आवर और 24 आवर दिया हुआ है। उसी तरीके से जो पार्किंग चार्ज है रूपी में जो हमको दिया हुआ है वो 60, 100, 140 और 80 रुपी में दिया हुआ है। अपने को सिंपली वही चेक करना है कि Direct में है या नहीं है ये चार्जेस इस टाइम के अकॉर्डिंग। तो आपको कुछ नहीं करना है, यहाँ पर रेशियो निकाल देना है। रेशियो कैसे निकालोगे देखो मैं आपको समझाता हूँ। यहाँ पर हमारे पास जो पार्किंग चार्ज है वो कितना दिया हुआ है, 60 रुपी दिया हुआ है, और टाइम जो दिया हुआ है वो 4 आवर दिया हुआ है। तो सिंपली आपको क्या करना है, 60 डिवाइड बाई 4 कर लेना है। इसको अपन 4 डिवाइड बाई 60 क्यों नहीं कर रहे हैं वो समझो आप ना। क्वेश्चन में क्या बोला गया है लास्ट टाइम में, यहाँ पर ध्यान देना कि check if the parking charges are in direct proportion to parking time, यानी कि जो चार्जेस हैं वो पार्किंग टाइम में Direct प्रोपोर्शन में है या नहीं ये चेक करना है। इसीलिए अपने को क्या करना पड़ेगा, पार्किंग चार्जेस ऊपर लिखना पड़ेगा और टाइम को सिंपली नीचे लिखना पड़ेगा। अब इसको आप कट कर लो, तो जैसे मेरा ये दोनों Direct 4 से भी कट हो रहा है, अगर आपको 4 से कट करना नहीं आ रहा तो आप 2 से कट कर सकते हो। जैसे 2 2 या 4 हो जाएगा, 2 का टेबल 30 टाइम पढ़ेंगे तो 60 आएगा, फिर 2 1 जा 2 और 2 का टेबल 15 टाइम पढ़ेंगे तो हमारा 30 आएगा। तो पहला वाला जो रेशियो निकल गया वो 15 निकल गया।
दूसरे वाले का रेशियो देख लेते हैं, जैसे हमारे पास दूसरा हंड्रेड और एट दिया हुआ है, पार्किंग चार्ज है हंड्रेड, रेशियो है एट, इसको भी कट कर लो आप। तो कट करने के लिए पहले तो आप देख लो कि ये हमारा एट से कट हो रहा है कि नहीं, तो नहीं हो रहा है, एट से तो कट होगा नहीं क्योंकि लास्ट में दो जीरो है। एट से कट होने का रूल है कि कम से कम लास्ट में तीन जीरो होने चाहिए, लेकिन ये दोनों फोर से कट हो जा रहे हैं। देखो फोर टू जा हो जाएगा एट, ऊपर हो जाएगा हमारा फोर टू जा एट, टेन में से एट कट हुआ बचा टू, वो आगे जाकर इसको ट्वेंटी बना देगा तो फोर फाइव जो हो जाएगा ट्वेंटी। तो यहाँ पर हमारे पास कितना आ गया, ट्वेंटी फाइव डिवाइड बाई टू आ गया, ये इसका रेशियो निकल गया। तो ये हो जाएगा हमारा ट्वेंटी फाइव डिवाइड बाई टू, ठीक है। ये आप फ्रैक्शन कर लो, रेशियो कर लो। यहाँ पर नीचे वन आया था तो इसको आप डिवाइड बाई वन भी लिख सकते हो चाहो तो, क्योंकि नीचे वन है तो लिखने की जरूरत नहीं है, बाकी हम लोग लिख देते हैं ताकि आपको समझ में आए। तो ये हमने दो का रेशियो निकाल दिया। अब दो ही में आप चेक कर सकते हो, देखो दो में ही हमारा क्या हो गया, रेशियो अलग अलग हो गया ना, इसका मतलब ये डायरेक्ट प्रोपोर्शन में नहीं है। फिर भी अगर आपको तसल्ली करना है, एकदम पूरा कंप्लीट सॉल्व करना है, तो आप क्या करो, पूरा सॉल्व कर लो। जैसे ये हमारा one hundred forty divide by twelve भी चेक कर लो, इन दोनों का रेशियो चेक करो, इसका कितना आता है। तो ये हमारा कितना से कट हो रहा है भैया, सिक्स से कट हो रहा है, ऊपर मेरा सिक्स से कट हो रहा है क्या, नहीं, ऊपर सिक्स से कट नहीं हो रहा है, तो मैं सिंपली टू से ही कट कर देता हूँ। देखो टू सिक्स या ट्वेल्व हो जाएगा, टू सेवन जा मेरे पास यहाँ पर फोर्टीन और ये जीरो का जीरो उतर गया। अभी भी दोनों टू से कट हो रहा है, देखो टू थ्री जा सिक्स हो जाएगा, सेवेंटी का आधा कितना होता है, थर्टी फाइव होता है, यानी कि टू का टेबल मैं थर्टी फाइव टाइम पढ़ूंगा तो सेवेंटी आ जाएगा। ये सब मैं डायरेक्ट सॉल्व कर ले रहा हूँ, अगर आपको डायरेक्ट सॉल्व करने में दिक्कत हो तो आप नॉर्मल भी कर सकते हो। देखो टू थ्री जा सिक्स हो जाएगा, यहाँ पर सेवन में से सिक्स कट हुआ बचा वन, वो आगे जाकर इसको टेन बना देगा तो टू फाइव जा टेन हो गया, तो वैसे भी कर सकते हो, ठीक है। तो मेरा कितना आ गया, थर्टी फाइव बाई थ्री आ गया इसका आंसर। टू से मैंने कट किया था, हाँ टू से कट किया था, तो ये वाला हमारा थर्ड वाले का थर्टी फाइव बाई थ्री आ गया। देखो अभी भी हमारा जो रेशियो है वो अलग अलग चल रहा है। लास्ट भी देख लो, वन एट्टी डिवाइड बाई ये ट्वेंटी फोर करके चेक कर लेते हैं। तो ये दोनों मेरे किससे कट हो रहे हैं, देखो ये भी मेरा सिक्स से कट हो रहा है, एटीन भी और ट्वेंटी फोर भी कट हो रहा है, तो मैं सिक्स से कट कर लेता हूँ क्योंकि जितने बड़े नंबर से कट करेंगे उतना ही आसान होगा। सिक्स थ्री जा एटीन, जीरो का जीरो उतर गया, नीचे सिक्स फोर जो हो जाएगा ट्वेंटी फोर, फिर ये दोनों टू से कट हो रहे हैं, टू टू जा फोर, टू फिफ्टीन जा थर्टी, तो फिफ्टीन बाई टू इसका आ गया। तो चूंकि देखो यहाँ पर हमारा क्या हो रहा है कि सभी के जो हमारे रेशियो हैं वो अलग अलग हैं, इसीलिए ये जो होगा हमारा डायरेक्ट प्रोपोर्शन में नहीं होगा। डायरेक्ट प्रोपोर्शन में जब कभी भी कोई भी नंबर रहता है ना, तो उनका जो रेशियो निकलता है लास्ट वाला, जो हम लोग इसको लोवेस्ट टर्म भी कहते हैं, वो हमेशा इक्वल रहता है। अगर आपस में सभी का लोवेस्ट टर्म इक्वल है तो समझ जाना कि वो हमारा डायरेक्ट प्रोपोर्शन में है। आई होप आपको एकदम क्वेश्चन नंबर अच्छे से समझ में आ गया होगा, है ना। यहाँ पर आप लास्ट में स्टेटमेंट भी लिख देना कि no parking charges are not in the direct proportion to the parking time. जो क्वेश्चन में स्टेटमेंट दिया हुआ है बस उसी में नो और नॉट लगा करके उसको निगेटिव बना देना, कंप्लीट हो जाएगा आपका आंसर। अब हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वाले वीडियो में। यहाँ पर जो अगला क्वेश्चन है उसे भी मैं आपको इसी तरीके से सिंपल कॉन्सेप्ट के साथ समझा दूंगा। Thank you for watching.